हेलो फ्रेंड्स, हमारे session INDIAN POLITY FOR HCS 2021 में आज हम बताएंगे कि भारत के संविधान में क्या निहित है, कैसे राष्ट्रपति किसकी सलाह पे काम करेगा। इसके अलावा हम आपको बताएंगे राष्ट्रपति को दी गई सलाह क्या किसी न्यायालय में जांच की जा सकती है या नहीं की जा सकती, और बताएंगे चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह को पुनः विचार के लिए राष्ट्रपति लौटा सकते हैं या नहीं लौटा सकते। साथ ही बताएंगे एग्जामिनर आपसे एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है। हम आपको बता दें, संविधान के अनुच्छेद 74 यानी आर्टिकल 74 सब क्लोज 1 में उपबंध है कि राष्ट्रपति को सलाह व सहायता देने के लिए एक मंत्री परिषद होगा, एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा और राष्ट्रपति मंत्री परिषद के सलाह के अनुसार कार्य करेगा। यानी राष्ट्रपति किसके सलाह के अनुसार कार्य करता है? राष्ट्रपति मंत्री परिषद के सलाह के अनुसार कार्य करता है। और 21 भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? ये निहित है आर्टिकल 74, 74 सब क्लोज 1 में उपबंध में। इसके अलावा चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978, चौवालीसवां संविधान संशोधन जो कि 1978 में जनता पार्टी द्वारा किया गया था, उपबंध किया गया कि राष्ट्रपति मंत्री परिषद की सलाह को पुनः वो विचार के लिए लौटा सकता है। यानी इससे पहले राष्ट्रपति को जो सलाह जो मंत्री परिषद देता था उसे वो पुनः विचार के लिए नहीं लौटा सकता था, लेकिन उसके बाद बताया गया कि उसे पुनः विचार के लिए लौटा सकता है और राष्ट्रपति पुनः विचार के पश्चात दी गई सलाह के अनुसार कार्य करेगा। एक बार राष्ट्रपति ने उस सलाह को पुनः विचार के लिए मंत्री परिषद को लौटा दिया, लेकिन मंत्री परिषद ने उसे पुनः राष्ट्रपति को ब-, राष्ट्रपति को भेज दी, तो उसके बाद वह उस पर अनुसार कार्य उसको करना ही पड़ेगा। वहीं अनुच्छेद 74 सब क्लोज 2 में उपबंध है कि मंत्रिपरिषद द्वारा राष्ट्रपति को दी गई सलाह को किसी न्यायालय में जांच नहीं की जा सकती। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, मंत्रिपरिषद की दी गई सलाह राष्ट्रपति को क्या किसी न्यायालय में जांच की जा सकती है? आपका आंसर होगा नहीं की जा सकती। इसके अलावा राष्ट्रपति अपने सभी कार्य मंत्रिपरिषद की सलाह पर करेगा और चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा बताया गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद दी गई सलाह पुनः विचार के लिए लौटा सकता है, लेकिन फिर से अगर मंत्रिपरिषद उन्हें लौटाएगा तो वो सलाह उनको उसके उस सलाह के अनुसार राष्ट्रपति को कार्य करना ही पड़ेगा। हमारे आज के सेशन में इतना ही। Thank you.